संसार को कहते हैं भव, भव माने संसार संसार का नाम भव क्यों है? क्योंकि हम जैसे कर्म करते हैं, ब्रह्मा जी बैसाई सरीर दे करके संसार में पटक देते हैं तो हम मूशको भव, तो हम मानवो भव तो 84 सी इलाखे जो सरीर हैं उनमें बैठा करके हमारे कर्म के अनुसार ब्रह्माजी भव माने पैदा कर देते हैं इसलिए संसार का नाम भव है और भव रोग की भव रोग माने पुनरपी जननम पुनरपी मरनम पैदा होगे कितना कष्ट हुआ नो महीने तक मा के पेट में कष्ट पाए और फिर भयंकर कष्ट के साथ जनम हुआ जनम के समय भी बड़ा भयंकर कष्ट होता है बच्चा कभी कभी उस कष्ट में वेहोस तक हो जाता है तो जन्म में भी भगवन संक्राचार जी कहते हैं जन्म दुख्खम फिर जरा दुख्खम जाया दुख्खम पुनह पुनह अंतकाले महा दुख्खम तस्मा जाग्रती जाग्रती ये दुखाले संसार में हमेशा दुख, मा के गर्व में दुख, गर्व वास समम दुखम न भूतो न भविश्यती, गर्व में कश्ट पाए, तरतियस कंद में कपिल भगवान ने बहुत विस्तार से वरणन किया है, कि जीव मा के गर्व में कैसे कैसे कश्ट पाता है, 8-8 घंटे कफ़ा कहते थे 3-3 घंटे का 2 सत्र होता था 9-12, 3-6 परन्त हम 12 की जगा लगए 1 बजाते थे 4 घंटे इदर करते थे और वहां 6 की जगा 7 बजाते थे कि 8-8 घंटे की कफ़ा कहते थे तब भी लगता था कि वुषेह अधूरा रह जाता है पूरा नहीं कर पा रहे अब तीन गंडे की कथा में भी पूरा कर देते हैं तो ये तो सताबदी का सफर है साथ दिन में तो पूरा कर परन्तु भागवत के जो सूत्र हैं वो एक-एक सूत्र इतने मार में कहें या उन पर खूब गंडीरता से गहराई में चिंतन किया जाए तो फिर सब्ता धरा रह जाता है पिर अनिविश्यों को छोड़ना पड़ता है इसलिए एक विश्य पर बहुत ज्यादा प्रवचनों में तो ठीक्षान खूब किया जा सकता है और भागबत सब्ता बिदी से जब हो रहा हो तो फिर बिशेवस्तु को समेटना पड़ता है परन्तो इन भागबत के सूत्रों को हम जितना चिंतन करेंगे उतना ही ये पचेंगे, हिर्दे में उतरेंगे इसलिए स्वाध्याय करना चाहिए पड़ते समें आप खूप चिंतन कर सकते हो नित्य स्वाध्याय करना चाहिए तब ये सूत्र हिर्दे अंगम होते हैं पचते हैं बोलो राधे राधे तो इस प्रकार से गोकन जी ने जब परश्ण किया कि सब को बिमान क्यों नहीं आया तब भगवत पारसोदों ने समझाया सुनने में बेद हुआ इसलिए परिणाम में बेद हुआ देखो ये कल्प ब्रक्ष है कल्प ब्रक्ष के नीचे जो कल्प ना करो पूरी हो जाती है ऐसे भागवत कल्प ब्रक्ष है निगम कल्प तरो वेदरुपी कल्पतरु कब ये फल है अब इससे जो कामना करोगे वो पूरी होगी और स्रोता प्राया कामना संसारगी करते हैं महराज बहु के बेटा हो जाए एक भागवत हमों बचाए लेंगे तो ये संसारगी कामना लेकर की लोग सुनते हैं कामना की बुर्ती होती है मोक्षी की कामना से केबल धुंदकारी ने सुनी थी इसलिए बिमान आ गया मुक्ती हो गई बागी कोई ये सोच रहा तो गौकन पहली वार कथा कह रहा देखें कैसी कथा बोलता है चलो सुने आवे बहुत से लोग कथा में व्यवहार ने भाने भी आते हैं कैसा आप तरी पाठी जी ने बुलाया है चलो एक दिन हजरी लगाया वे बोलो रहा दे रहा दे अब शारिक्ताएं व्यवहार तो बहुत इतना बढ़ गया है अब कथाओं में कि भगवान की कथा कम होती है और अब शारिक्ताएं जादा होने लगे इसलिए भगवान के बहुत से लोग तो कथा के नाम पर भगवान के गुण कम गाते हैं या तो यजमान के गुण गाएंगे या आत्म कथा ही सुनाने लग जाएंगे तो ऐसी इस्तिती में वस्तू में या दवाई में मिलावट हो जाए तो वो उतना विर प्रभावशाली नहीं रह जाती इसलिए भगवान के गुण गाने के लिए बैटे हैं तो गोविंद के गुणों से बढ़ करके किसी के गुण नहीं हो सकते हता है प्रभू के गुणों का ही गान करना चाहिए उन्हीं से कल्यान होगा